नमस्कार अमारे स्काश्चों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आस्था कौशिक मैं आपको बताऊंगे हात्रस में जिस भोले बाबा के सत्संग में भगदर मची उस भोले बाबा से जुड़ी कई अंसुनी कहानिया नमस्कार आपके साथ मैं हूँ नलीनी पांडे मैं आपको बताऊंगे भोले बाबा के ससंग में बाबा की ड्रेसल कूट कर रहे स्या नमस्कार मैं आमिद गंजू मैं आपको बताऊंगा कि क्या भोले बाबा के सिवादारों और उनके सुरक्षा कर्मियों ने भक्तों के साथ धक्कामकी की थी भोले बाबा वो नाम जो हाथ रस हाथ से के बाद सबकी जबान पर है कैसे एक जोपड़ी में सत्संग करने वाला सूरजपाल बन गया भोले बाबा इस रिपोर्ट से देखिए हाथ रस हाथ से की तस्वीरों से पूरे देश की आँखे नम है ये भग सूरजपाल उर्प नारायन साकार हरी जिन्हें भोले बाबा भी कहा जाता है उनका प्रवचन सुनने आये थे आखिर ये भोले बाबा है कौन वो प्रवचन क्यों देने लगे भोले बाबा के कपड़ों का रहस्य क्या है आज हम आपको भोले बाबा से जुड़े पुछ ऐसे रहस्य बताएंगे जिन्हें जानने के बाद आप भी हैरान रह जाएंगे काउं में खेती करते थे भोले बाबा नारायन हरी उर्ख भोले बाबा का असली राम सूरजपाल है वो कासकंज जिले के बहदूर नगर का रहने वाला है सूरजपाल बच्पन में अपने फिता के साथ खेती करते थे पुलिस विभाग में नौकरी सूरजपाल बच्पन से पुलिस विभाग में काम करने के सपने देखा करते थे वो पुलिस में भरती होना चाहते थे लिहाजा उन्होंने तयारी की और पुलिस डिपार्टमेंट में भरती हो गए लेकिन पुलिस विभाग में करीब 18 सालों तक नोकरी करने के बाद उन्होंने अचानक से बियारेस ले लिया जोपड़ी से पुरवचन की शुरुआत पुलिस की नोकरी छोड़ने के बाद सुरजपाल ने अध्यात्म का रुख किया पट्याली के गाउं बहादून नगर में अपनी जोपड़ी से ही उन्होंने सत्संग करना शुरू कर दिया भोले बाबा का कहना है कि अचानक उनके अंदर भगवान के पृति लगाव होने लगा और उन्होंने ये रास्ता अपना लिया पुलिस की नोकरी छूपने के बाद सुरजपाल ने अपने घर पर सत्संग करना शुरू कर दिया गाउं की एक कोठ्री में पांच लोगों से शुरू हुआ सत्संग में भक्तों की संख्या बढ़ती चली गई बाबा का यह कहना था कि उसे प्रभू में इतना लीन होने का मंद कर रहा है कि उसके लिए दुनिया में अब कोई भी चीज सामने उसे अच्छी नहीं लगती यही वज़य है कि वो आपने आपको शंकर या बोले शंकर कहलवाने लगा पहले घर पर 15 लोगों को सत्संग में बुलाया करता था मगर उसका ये परचार धीरे धीरे बरता चला गया और भक्तों की संख्या बेगा गाउं में उन्होंने प्रवचन देना शुरू किया धीरे धीरे लोग उन्हें भोले बाबा कहने लगे और उनके भक्तों की तादाद बढ़ने लगी लोग उनकी बातों में आने लगे खुद को बताते हैं हरी का शिश्य भोले बाबा खुद को हरी का शिश्य बताते हैं उनका कहना है उनका कोई गुरू नहीं है बलकि वो हमेशा से हरी के भक्त रहे हैं इसलिए उन्होंने अपना नाम भी बदल लिया उन्होंने अपना नाम सूरज पाल से बदल कर नारायन शाकार हरी कर दिया पाँच राज्यों में भोले बाबा का जल्वा जैसे जैसे भोले बाबा के प्रवचन बढ़ते गए उनके भक्तों की तादा भी बढ़ती चली गई एटा, आगरा, मैंपुरी, शाह जाहपूर, खात्रा समय कई जिलों में भोले बाबा के भक्तों की तादाद लाखों में है लेकिन भूपी ही नहीं, राजिस्थान, भरियाना, मध्यप्रदेश में भी पड़ी तादाद में भक्त भोले बाबा के सत्संग में शामिल होने आते हैं जाटव बालमी की समाज के ज्यादा भक्त वैसे तो भोले बाबा के भक्त सभी समुदाय से आते हैं लेकिन माना जाता है कि जाटव और वालमी की समाज में भोले बाबा का खासा प्रफाव है उनके ज्यादातर भक्त ऐसे हैं जो जाटव वालमी की और अन्या पिछडी जातियों से आते हैं जिनकी संख्या लाखों में है भक्त मानते हैं अफ्तार भौले बाबा खुद को हरी का भक्त बताते हैं वो अपने प्रवचनों में हरी के गुण गाते दिखाई देते हैं लेकिन उनका जादू ऐसा है कि उनके भक्त उन्हें भगवान का अफ्तार मानते हैं यही वज़े है कि हाथरस में उनके चर्णों की धूल हासिल करने के लिए भक्तों में भक्दाड मच गई। भोले बाबा के सत्संग में लाखों की भीड आती है और उन भक्तों को परसाद के तौर पर पानी पिलाया जाता है। भक्तों का मानना है कि बाबा के सत्संग वाला जादूई पानी पीने से उनकी सारी परिशानिया दूर हो जाती है। आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि भोले बाबा के सत्संग में आने वाले यहां का पानी भरकर अपने खड़ ले जाते हैं और रिष्टेदारों को भी पिलाते हैं। बाबा का जादूई पानी सरचड बोलने लगा। बाबा अपने सत्संग में जादूई पानी को अपने भक्तों को देते थे। भक्तों की आस्ता ऐसी कि उस जादूई पानी को वो खुद पीते थे अपने परिजनों को और अपने नाते रिष्टेदारों को पिलाते थे उनका ये मानना था भक्तों का कि इस जादूई पानी से उनके सारे संकट दूर हो जाएंगे यहां तक कि जादू दोना तोटका अगर किसी ने कुछ किया हो तो यह जादू ही पानी उस पर असर करता था जुरो रिपोर्ट जुजेटी